नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका उत्कर्ष क्लासेस में और उम्मीद है कि आप स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और पढ़ाई में व्यस्त होंगे। इस अभी अभी आपकी दीपावली आने वाली है और आप दीपावली में खूब मज़े कीजिएगा। जिस तरीके से आप मन लगा कर पढ़ते हैं उसी तरीके से आप दीपावली में मन लगा के जो है घूमिएगा, पटाखे बजाइएगा और जो है इस खुशी का त्यौहार मनाइएगा। लेकिन अब इसी के साथ साथ हम लोगों ने जो है उत्कर्ष के जो सीरीज में जो आपके यूट्यूब पे डायरेक्ट जा रहा है, यहाँ पर हम लोगों ने दो क्लास देख लिया था Polity से संबंधित कि आखिर में राजव्यवस्था का जो परिचय है, Introduction of Polity है, वो क्या है। उसी सीरीज में हम आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे कि आखिर में क्या-क्या चीज़ें जो शब्द हैं, जिन शब्दों का हम यूज करते हैं, जैसे गणतंत्र हो गया, एकात्मक व्यवस्था हो गया, संघात्मक व्यवस्था हो गया, ऐसी व्यवस्थाओं का जिक्र करेंगे अगली क्लास से आगे चलते हुए। तो चलिए, लेकिन हम शुरुआत करते हुए पहले जो पीछे का है कुछ उसे दोहरा लेंगे, then उसके बाद जो है हम आगे बढ़ते हैं। तो जब हम शुरुआत किए थे तो मैंने पहले बताया था कि ये है आपका राजव्यवस्था का परिचय। इसमें जो है आप देखोगे तो <clears throat> मैंने आपको ये बताया था कि अरस्तु जैसा अरस्तु जैसा एक व्यक्ति है जो कि ग्रीक का रहने वाला है। अरस्तु जैसा एक व्यक्ति है, विद्वान है जो ग्रीक का रहने वाला है, उसने एक किताब भी लिखी थी पॉलिटिक्स। क्या लिखी थी? पॉलिटिक्स लिखी थी। और यहीं से शुरू होता है Polity की कहानी, ठीक है ना। यहाँ पे लिखा भी हुआ है कि जो Polity शब्द है वो Polity शब्द में पोली शब्द का अर्थ है नगर राज्य से है और यह शब्द ग्रीक से संबंधित है। हम लोग आगे चलकर किसके बारे में पढ़े थे? राज्य के बारे में पढ़े थे कि आखिर में राज्य का मतलब क्या होता है। अच्छा, अरस्तु को अगर जानना है तो अगर आप प्लेटो को जान रहे हैं तो अरस्तु जो है प्लेटो का शिष्य था। और प्लेटो कौन था? प्लेटो ग्रीक का आदर्शवादी विचारक था। आपने ये भी बताया था कि सर अरस्तु एक व्यवहारिक विचारक था, यानी कि ये बिहेवियर में विश्वास रखता था, व्यवहार में विश्वास रखता था। और जो आदर्श, जो प्लेटो था एक आदर्शवादी विचारक था, यानी आदर्श की बातें करता था, कल्पनाओं की बात करता था, इसलिए इसे जो है आदर्शवादी विचारक कहा जाता है। साथ साथ <clears throat> जब हम आगे बढ़ते हैं तो मैंने आपको एक कंपेयर बताया था, इधर मैंने अरस्तु को रखा था और इधर चाणक्य को रखा था। ये कंपेयर बताना इसलिए ज़रूरी था दोस्तों क्योंकि जो इसका टाइम पीरियड है अरस्तु का और चाणक्य का लगभग लगभग सेम टाइम पीरियड है, ज़्यादा नहीं, चौदह साल का अंतर है। तो जिस समय ग्रीक में अरस्तु था, ठीक उसी समय ग्रीक में कौन था, अरे सॉरी भारत में कौन था, चाणक्य था। और अरस्तु का जो शिष्य हुआ उसका नाम क्या था, सिकंदर। आप लोग सिकंदर को जानते हैं। और यहाँ पर चाणक्य का शिष्य कौन था, चंद्रगुप्त मौर्य था, ठीक है। और हमने ये भी पढ़ा था कि अरस्तु के जो बुक बड़े पॉपुलर हुए उसमें से पॉलिटिक्स हुआ, हिस्ट्री ऑफ एनिमल्स हुआ, ये बुक क्या हुए, बड़े पॉपुलर हुए। साथ साथ चाणक्य ने एक किताब लिखा था जिसका नाम था अर्थशास्त्र। कुछ लोग ये समझते हैं कि अर्थशास्त्र जो है इकोनॉमिक्स पे लिखी हुई पुस्तक है, लेकिन ऐसा नहीं है। अर्थशास्त्र जो है प्रशासन, अर्थशास्त्र जो है प्रशासन और राजनीति पर लिखी हुई पुस्तक है। प्रशासन और राजनीति पर लिखी हुई पुस्तक है, मेनली जो है प्रशासन पर लिखी हुई किताब है। इसके साथ साथ हमने ये भी देखा था कि अरस्तु जो है वो जीव विज्ञान का जनक था तथा साथ साथ राजनीति विज्ञान का भी जनक माना जाता है। और जो चाणक्य है, चाणक्य को भारतीय राजनीति का जनक माना जाता है। आगे बढ़ते हुए हमने देखा था कि आखिर में राज व्यवस्था में जो राज्य शब्द है इसका मतलब क्या है। तो यहाँ पे मैंने एक परिभाषा दिया था कि राज्य उस संगठित इकाई को कहते हैं जो एक शासन यानी सरकार के अधीन हो, राज्य संप्रभुता संपन्न हो सकते हैं। इसके अलावा किसी शासकीय इकाई या उसके किसी भी प्रभाग, प्रभाग का मतलब कि जो किसी राज्य का भाग है, किसी देश का भाग है, को भी राज्य कहते हैं। जैसे भारत के प्रदेशों को भी राज्य कहा जाता है। इसको समझने के लिए मैंने आपको ये बताया था कि राज्य के चार भाग होते हैं। कौन-कौन से भाग होते हैं? राज्य के चार भाग होते हैं। एक निश्चित क्षेत्र होता है, जनसंख्या होती है, सरकार होता है और संप्रभुता होती है। और ये भी साथ-साथ कहा था कि राज्य के यह चारों तत्व वैकल्पिक नहीं हैं, क्या हैं, बल्कि अनिवार्य हैं। मतलब कि अगर इनमें से कोई एक भी तत्व नहीं रहेगा तो फिर राज्य के अस्तित्व पर प्रश्न उठेगा, ठीक है ना। क्योंकि मैंने आपको मैप के द्वारा बताया था, मैंने आपको मैप के द्वारा बताया था कि अगर आ, शायद मैप लगा हो, लेकिन यहाँ नहीं लगा है, लेकिन मैंने आपको बताया था कि जैसे ये भारत का, सॉरी ये विश्व का मैप है, तो यहाँ पे जो है एक क्षेत्र है जो कि डेनमार्क के अधीन आता है, ग्रीनलैंड। और ग्रीनलैंड का जो एरिया है वो भारत के एरिया से, भारत के एरिया से बड़ा है, ठीक है ना। लेकिन एरिया के मामले में भारत सातवें पर आता है, आठवें पर नहीं आता है। इसके पीछे रीजन क्या था कि यहाँ पर क्षेत्र तो है लेकिन जनसंख्या नहीं था, जनसंख्या नहीं है, इसीलिए हम ग्रीनलैंड को राज्य का रूप नहीं मानते हैं, देश का रूप नहीं मानते हैं। साथ साथ हमने ये भी देखा था कि जो भारतीय राजनीति चिंतन है उसमें राज्य के सात अंग बताए गए। कौन कौन से? राजा, मंत्री, दुर्ग, कोष, सेना, देश और मित्र। इस बात को ध्यान में रखिएगा कि ये जो चीज़ बताई गई है, हा, ये वेस्टर्न थिंकर जो हमारे पाश्चात्य राजनीति विचारक हैं उनके द्वारा बताई गई है। लेकिन जब आपसे पेपर में पूछा जाए कि राज्य के कितने तत्व होते हैं, राज्य के कितने भाग होते हैं, तो आप क्या बताएंगे? राज्य के चार आवश्यक तत्व होते हैं, ठीक है ना। हाँ, जब क्वेश्चन आ जाए कि भारतीय चिंतन के अनुसार, भारतीय विचारकों के अनुसार राज्य के कितने अंग होते हैं, तब आप क्या बताएंगे? सात अंग होते हैं। क्या बताएंगे? सात अंग होते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये सब चीज़ें हमने देख लिया था। राज्य के चारों तत्वों के बारे में हमने एक एक करके देखा था कि एक निश्चित क्षेत्र होता है, जनसंख्या होती है और फिर साथ साथ सरकार होती है और संप्रभुता होती है। हमने ये भी देखा था कि जो निश्चित क्षेत्र है उसके अंतर्गत भूमि है, आकाश है और समुद्र को भी, समुद्र के भी भाग आते हैं जो है। साथ साथ जनसंख्या में हमने बात कहा था कि राज्य होने की शर्त है कि इसके भूभाग पर निवास करने वाला एक जनसमुदाय होना चाहिए। अभी पीछे मैंने यही बताया, जो बच्चे नए नए अभी ज्वाइन कर रहे हैं, जो पहले ज्वाइन नहीं किए थे, देखिए राज्य होने की शर्त है कि वहाँ पे क्या होना चाहिए, एक जनसमुदाय होना चाहिए, एक जनसंख्या होनी चाहिए। अगर जनसंख्या नहीं होगी तो फिर उसे हम राज्य नहीं कह सकते हैं। यही चीज़ ग्रीनलैंड में होता है। ग्रीनलैंड में क्षेत्र तो है, वहाँ पर जो डेनमार्क की सरकार है उसका कब्जा भी है, मतलब कि वहीं का, वहाँ रूल रेगुलेशन किसका चलता है, डेनमार्क का, लेकिन क्या वहाँ पे जनसंख्या है? नहीं है, इसलिए जो है हम उसे राज्य नहीं मानते हैं। साथ साथ सरकार के बारे में बात किया था, सरकार को हम बाद में देखते हैं। संप्रभुता के बारे में बात किया था और मैंने बताया था कि राज्य का चौथा सबसे महत्वपूर्ण तत्व है। इसका अर्थ है कि सर्वोच्च, ये जो शब्द है सर्वोच्च और अंतिम कानूनी प्राधिकरण, प्राधिकरण का मतलब होता है अथॉरिटी, जिसके ऊपर और उसके आगे कोई कानूनी शक्ति नहीं होती है। यानी कि संप्रभुता का मतलब यही होता है कि ऐसी सर्वोच्च शक्ति जो देश के अंदर और देश के बाहर, देश के अंदर और देश के बाहर सारे निर्णय ले सकती है और निर्णय लेने के लिए स्वतंत्र हो, उसे हम संप्रभु कहते हैं।
अब बात आता है सरकार का, ठीक है ना। तो हमने जो है देखा था कि जो सरकार है उसकी थ्री ब्रांच होती है, यानी कि तीन भाग होते हैं, विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका। इसमें पढ़ते हुए हमने देखा था कि विधायिका का काम क्या होता है, कानून बनाना। कार्यपालिका का काम क्या होता है, उसे लागू करना। और न्यायपालिका का काम क्या होता है कि उस कानून को बनाए रखना, यानी कि मेंटेन किए रहना, ठीक है ना। आगे बढ़ते हुए जो है, अच्छा इसके बारे में और भी चीज़ें बताया है, अगर आपको देखना है तो आप ठीक इसके पीछे का वीडियो देख सकते हैं, क्योंकि वहाँ मैंने इसके बारे में ढेर सारी चर्चा की है, ढेर सारी चर्चा की है। और बच्चों ध्यान में रखो कि आपको ये सब चीज़ें जो है जो उत्कर्ष के तरफ से दी जा रही हैं वो बड़ा ही अलग तरीके से और महत्वपूर्ण तरीके से दिया जा रहा है। उत्कर्ष आपके लिए, आपके भविष्य के लिए जो है, आगे बढ़ने के लिए जो है आपके साथ है, हरदम सोचता है। गहलोत सर जो है लगातार जो है हम टीचर्स को जो है लगातार ये डायरेक्शन देते रहते हैं कि बच्चों का किस प्रकार से भला हो सकता है, ये लगातार जो है गहलोत सर बताते रहते हैं। अभी देखिए दीपावली का समय है, बच्चों का समय ऐसे ना जाए, इसीलिए उन्होंने एक जो सीरीज स्टार्ट करा दिया और कहा कि जो टीचर्स हैं वह जो है जो सीरीज पे जाकर अपने एक घंटे, आधे घंटे, डेढ़ घंटे जाकर बच्चों को पढ़ाएंगे और कुछ चीज़ें जो है जो बच्चों के लिए टफ होती हैं वो चीज़ बताएंगे। तो इसके लिए जो है आप लोग सभी लोग गहलोत सर को जो है एक बार दीपावली के लिए जो है बधाई दे दीजिएगा कि हाँ गहलोत सर ने आपके लिए एक नया चीज़ शुरू किया है। और सिंपल सी बात है कि नए नए तरीके से वह आपके सामने उत्कर्ष को लाते रहते हैं। तो जब हम सरकार की बात कर रहे हैं तो जब उत्कर्ष में बात करते हैं तो सरकार हमारे कौन है, गहलोत सर हैं। उन उनके द्वारा जो है ब्रांचेस बैठाई गई हैं, उन्हीं के द्वारा जो है कानून बनाए जाते हैं, लागू करवाए जाते हैं और जब कोई गलती करता है तो वही जो है हम आ, देखते हैं सब कुछ। तब मैंने ये बात आपके सामने कह दिया। अच्छा, फिर हमने जो है देखा था एक शब्द लोकतंत्र के बारे में। किसके बारे में? लोकतंत्र के बारे में देखा था। तो आखिर में लोकतंत्र क्या होता है? तो लोकतंत्र दो शब्दों से मिलकर बना है, लोक और तंत्र। लोक शब्द जो है संस्कृत का शब्द है, इसका अर्थ होता है जनता, और तंत्र का अर्थ होता है शासन। अर्थात हम कह सकते हैं कि लोकतंत्र का अर्थ है जनता का शासन है, ठीक है ना। और इसी को जब हम इंग्लिश में देखते हैं तो देखिए डेमोक्रेसी शब्द जो है ग्रीक के दो शब्दों से मिलकर बना है, एक है डेमोस और एक है क्रेटस। डेमोस का अर्थ होता है आम जनसाधारण, और क्रेटस का अर्थ होता है शासन, यानी कि ताकत, यानी कि शक्ति। तो मतलब कि हम कह सकते हैं कि जनसाधारण लोगों का शासन, जनसाधारण लोगों का शासन। और ये बात इंपॉर्टेंट है, जो बात इंपॉर्टेंट होती है उसे हम नोट करके लिख देते हैं। सबसे पहले लोकतांत्रिक व्यवस्था की शुरुआत कहाँ से हुई थी? एथेंस से हुई थी। कहाँ से हुई थी? एथेंस से हुई थी। तो यदि कभी पूछा जाए कि हमें प्राचीन समय में लोकतांत्रिक व्यवस्था कहाँ देखने को मिलती है, तो आप क्या कहेंगे? हमें प्राचीन समय में लोकतांत्रिक व्यवस्था जो है एथेंस में देखने को मिलती है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। देखिए लोकतंत्र क्या है, यहाँ पे आपको दो फोटो दिख रहा होगा और आप इस दो फोटो से जो है समझ सकते हैं कि आखिर में लोकतंत्र का मतलब क्या होता है। तो ये जो फोटो आपको दिख रही है ये अब्राहम लिंकन जी की है। तो लोकतंत्र की परिभाषा अब्राहम लिंकन ने दिया था, जनता का जनता के लिए जनता के द्वारा शासन। और अब्राहम लिंकन थे कौन? सोलहवें राष्ट्रपति थे। कहाँ के? यूएसए के जो है सोलहवें राष्ट्रपति थे। ये मैं पीछे का इसलिए थोड़ा सा बता दे रहा हूँ क्योंकि जो बच्चे नए जुड़ रहे हैं उनको भी पता रहे कि आखिर में क्या-क्या पढ़ाया जा चुका है और फिर जो है वो आगे सही तरीके से जुड़ सकते हैं। तो सरल बनाने के लिए मैं ये आपका लगभग लगभग 12 से 15 मिनट का चीज़ें जो है पीछे का रिवीजन करा रहा हूँ। और आप देखिए ना, जब हम डेमोक्रेसी की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे पावर भी किसके हाथ में है? जनता के हाथ में है। ठीक है ना। तो लोकतंत्र का मतलब ही है to the people, for the people and by the people, यानी कि जनता के ही हाथ में सब कुछ है, सारे पावर जनता के ही हाथ में है। जब हम लोकतंत्र की बात कर रहे थे तो आगे बढ़ते हुए हमने देखा था कि लोकतंत्र का अर्थ जो है और कुछ विचारकों ने क्या-क्या बोला था। तो पेरिक्लीज नामक विचारक था जिसने कहा था कि ऐसी सरकार जिसमें जनता शक्तिशाली हो, ऐसी सरकार जिसमें जनता शक्तिशाली हो। तो यहाँ क्या शब्द आ रहा है? जनता शब्द आ रहा है। क्या शब्द आ रहा है? जनता। ध्यान रखिएगा, कोई भी विचारक होगा जब लोकतंत्र की बात करेगा तो जनता जनता ही करेगा। अरस्तु ने क्या कहा? अरस्तु ने कहा कि बहुतों का शासन। किसका शासन? बहुतों का शासन। तो यहाँ बहुतों में कौन है? जनता ही छुपी हुई है। अब्राहम लिंकन ने तो ये बात कही दी थी कि जनता का जनता के द्वारा जनता के लिए शासन जो है। सिले एक विचारक है जिसने कहा था कि लोकतंत्र का मतलब होता है जिसमें जनता की सहभागिता हो। यहाँ भी देखिए जनता शब्द आ रहा है। एक विचारक हैं ब्राइस, लॉर्ड ब्राइस। <coughs> लॉर्ड ब्राइस। तो लॉर्ड ब्राइस जो है कहते हैं कि राज्य की शासन शक्ति समुदाय में एक समष्टि के रूप में निहित। तो यहाँ भी समुदाय का मतलब क्या है? जनता है। तो यानी यहाँ जितने भी विचारक आपको दिख रहे हैं, आपको विचारक दिखते हुए ये क्लियर हो रहा है कि लोकतंत्र के अर्थ में जनता शब्द या समुदाय शब्द की जो है इंपॉर्टेंस सबसे ज़्यादा है। इसलिए लोकतंत्र में लोक का मतलब ही जनता है, तंत्र का मतलब जो है शासन है। अब जब हम आगे बढ़ेंगे तो हमने देखा था कि लोकतंत्र कितने प्रकार का होता है, यही देखा था। जो पुराने बच्चे हैं <clears throat> वो जो है ये बताएँ कि ये सब चीज़ें पढ़ाई गई थी कि नहीं पढ़ाई गई थी, क्योंकि ये मैं एक रिवीजन करा रहा हूँ तो थोड़ा सा जो है हो सकता है कि पुराने बच्चे सोच रहे होंगे कि सर ये तो पहले से पढ़ाए हुए थे, लेकिन पहले मैंने इसको डिटेल में पढ़ाया था, अब क्या है थोड़ा जल्दी जल्दी पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। तो अब जो है हम बात करते हैं, सामान्यतः लोकतंत्र दो प्रकार का होता है। सामान्यतः लोकतंत्र दो प्रकार का होता है, प्रत्यक्ष लोकतंत्र और अप्रत्यक्ष लोकतंत्र। प्रत्यक्ष लोकतंत्र और अप्रत्यक्ष लोकतंत्र होता है। तो प्रत्यक्ष लोकतंत्र किसे कहते हैं? सिंपल सी बात है, प्रत्यक्ष लोकतंत्र का मतलब ही है कि जहाँ पर जो देश का मुखिया है, जो देश का मुखिया है वो डायरेक्ट किसके द्वारा चुना जाए? डायरेक्ट चुना जाए जनता के द्वारा। और यहाँ पे निर्णय लेने में जो है जनता की भागीदारी दिखेगी आपको। तो देखिए प्रत्यक्ष लोकतंत्र में है, इसमें सभी नागरिक सारे महत्वपूर्ण नीतिगत फैसलों पर मतदान करते हैं। क्या करते हैं? मतदान करते हैं। साथ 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 ही साथ इस व्यवस्था में देश का मुखिया, ये इंपॉर्टेंट है, देश का मुखिया सीधे जनता के द्वारा चुना जाता है। देश का मुखिया सीधे जनता के द्वारा चुना जाता है, कोई बीच में रिप्रेजेंटेटिव यानी प्रतिनिधि नहीं होता है। और प्रत्यक्ष लोकतंत्र का जो एग्जाम्पल है, प्रत्यक्ष लोकतंत्र का जो एग्जाम्पल है प्रेजेंट टाइम में, वो है आपका स्विट्जरलैंड। क्या है? स्विट्जरलैंड, ठीक है। अच्छा, एक चीज और, जो प्रत्यक्ष लोकतंत्र होता है दोस्तों, प्रत्यक्ष लोकतंत्र की कुछ विशेषताएँ भी होती हैं। प्रत्यक्ष लोकतंत्र की कुछ विशेषताएँ भी होती हैं, मैंने आपको बताया था। जल्दी जल्दी बताइए कि प्रत्यक्ष लोकतंत्र की विशेषताएँ मैंने आपको क्या-क्या बताया था। हाँ चलिए, तो <clears throat> मैंने आपको प्रत्यक्ष लोकतंत्र की कुछ विशेषताएँ बताई थी, जैसे मैंने कहा था प्रत्यक्ष लोकतंत्र में जनमत संग्रह होता है। क्या होता है? प्रत्यक्ष लोकतंत्र में जनमत संग्रह होता है, ठीक है ना। साथ साथ मैंने ये बताया था कि प्रत्यक्ष लोकतंत्र में रिकॉल की व्यवस्था होती है। किसकी व्यवस्था होती है? रिकॉल की व्यवस्था होती है। साथ साथ मैंने आपको बताया था कि प्रत्यक्ष लोकतंत्र में पहल यानी इनिशिएटिव कौन लेती है? जनता लेती है। कौन लेती है? जनता लेती है। यानी कि अगर सरकार किसी मुद्दे पर विचार नहीं कर रही है तो उस पर पहल लेने की जिम्मेदारी किसकी होती है? जनता जो है उस मुद्दे को सामने ले आती है और जनता जो है सरकार के सामने आती है और कहती है कि ऐसे कानून बनने चाहिए, तो उसे कहते हैं पहल, कहते हैं इनिशिएटिव कहते हैं। साथ साथ ये सब चीज़ें जो है हम लोगों ने पढ़ लिया था। इसके बाद एक आया था अप्रत्यक्ष लोकतंत्र, यानी कि लोकतंत्र का दूसरा स्वरूप। तो इसमें देखिए, इसमें जो मतदाता होता है अपनी ओर से कानून बनाने के लिए किसको चुनता है? प्रतिनिधियों का चयन करता है। यानी यहाँ जनता जो है डायरेक्ट कानून बनाने में या फिर कानून लागू कराने में या फिर किसी भी तरीके से जो है डायरेक्ट पार्टिसिपेट नहीं कर रही है, क्योंकि चाहती है कि ठीक है हमारे प्रतिनिधि जाएंगे और वह वहाँ पे कानून बनाएंगे। अच्छा, एक बात और बता दूं मैं, अभी जो <clears throat> ये पढ़ाया ना प्रत्यक्ष लोकतंत्र, प्रत्यक्ष लोकतंत्र जो है ध्यान रखिएगा छोटे देशों के लिए बड़ा उपयुक्त है, छोटे देशों के लिए उपयुक्त है। और छोटे देश कौन? जो जनसंख्या में है, जो जनसंख्या में छोटे देश हैं उनके लिए प्रत्यक्ष लोकतंत्र बड़ा उपयुक्त है। लेकिन जो अप्रत्यक्ष लोकतंत्र है, अप्रत्यक्ष लोकतंत्र बड़े देशों के लिए उपयुक्त है। किसके लिए? बड़े देशों के लिए उपयुक्त है, बड़े देशों के लिए उपयुक्त है, ठीक है ना, ठीक। तो अप्रत्यक्ष लोकतंत्र जो है इसमें मतदाता अपनी ओर से कानून बनाने के लिए प्रतिनिधियों का चयन करते हैं तथा प्रतिनिधियों के द्वारा देश के मुखिया को चुना जाता है। यहाँ पे डायरेक्ट जो है जनता के द्वारा देश का मुखिया नहीं चुना जा रहा है, इसलिए इसे एक प्रतिनिधि, ये इंपॉर्टेंट है, इसलिए इसे एक प्रतिनिधि लोकतंत्र भी कहा जाता है। यानी अप्रत्यक्ष लोकतंत्र को प्रतिनिधि लोकतंत्र भी कहा जाता है। और इसका जब एग्जाम्पल लेते हैं आप तो भारत, यूएसए, ब्रिटेन, फ्रांस, ये सब दिखते हैं। अच्छा, वर्तमान समय में अधिकतर देशों में क्या देखने को मिलता है? अप्रत्यक्ष लोकतंत्र ही पाया जाता है। तो उम्मीद है कि आपको लोकतंत्र के बारे में जो बताया गया है सही तरीके से समझ में आया होगा। जो नए बच्चे जुड़े हैं उन्हें भी जो है आ, क्लास जो है धीरे धीरे समझ में आनी शुरू हो गई होगी। अब हम यहाँ से आगे बढ़ेंगे तो आज की जो अच्छा हाँ, अप्रत्यक्ष लोकतंत्र के भी बारे में बताया था कि अप्रत्यक्ष लोकतंत्र भी दो प्रकार का होता है। अप्रत्यक्ष लोकतंत्र भी दो प्रकार का होता है, एक होता है संसदीय लोकतंत्र और एक होता है अध्यक्षात्मक लोकतंत्र। संसदीय लोकतंत्र किसे कहते हैं? जहां पर कार्यपालिका का वास्तविक मुखिया कौन होता है? प्रधानमंत्री होता है। कौन होता है? प्रधानमंत्री होता है, उसे संसदीय लोकतंत्र कहते हैं। उदाहरण के लिए भारत और ब्रिटेन है। एक होता है अध्यक्षात्मक, जहां पर कार्यपालिका का वास्तविक मुखिया कौन हो रहा है? देखिए यहाँ पर राष्ट्रपति हो रहा है। कौन हो रहा है? राष्ट्रपति हो रहा है। तो अध्यक्षात्मक लोकतंत्र में राष्ट्रपति जो है मुखिया होता है। उदाहरण के लिए हम क्या कर सकते हैं? यूएसए का एग्जाम्पल ले सकते हैं। तो अप्रत्यक्ष लोकतंत्र भी दो प्रकार के होते हैं, ठीक है। अब आगे बढ़ेंगे। हाँ देखिए, आगे बढ़ने पर जो है एक आपके लिए जो है महाधमाका लाया गया है। ये दिवाली खुशियों वाली, क्योंकि तैयारी होगी सिलेक्शन वाली। मैंने कहा ना कि जो हमारे उत्कर्ष कोचिंग के जो सर्वे सर्वा हैं, जो हमारे निर्मल गहलोत सर, वो लगातार आपके लिए नई नई चीज़ें लाते रहते हैं कि किसमें आपका फ़ायदा है। तो देखिए दिवाली ऑफर में जो है दिवाली महाधमाका 10 से 15 नवंबर के बीच में, 10 से 15 नवंबर 2023 जो है विद्यार्थियों की बेहद मांग पर किसमें? उत्कर्ष ऐप में। उत्कर्ष ऐप में जो है 10 से 15 नवंबर 2023 के बीच में जो आ, आपका ऑनलाइन जो आ, कोर्स है उसमें साथ साथ उसी में आपको फ्री टेस्ट सीरीज भी मिलेगी, फ्री टेस्ट सीरीज मिलेगी और जितनी वैलिडिटी मिलती है उसमें छः माह और जोड़ लीजिए तो आपको छः माह की वैलिडिटी भी मिल जाएगी। यानी कि सब कुछ आपको एक्स्ट्रा दिया जा रहा है और वो जा रही है साथ साथ उसके साथ साथ फ्री टेस्ट सीरीज और छः माह का एक्स्ट्रा जो है वैलिडिटी दिया जा रहा है। ये मैं 100 और 10 जो है सिर्फ एग्जाम्पल लिया हूँ, इसको जो है आप अपने पे लागू मत कीजिएगा। और ये सब कुछ किस में मिलेगा? उत्कर्ष ऐप पर। उत्कर्ष ऐप जो है आप गूगल प्ले से भी डाउन कर सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं, और अगर आपके पास एप्पल का फ़ोन है तो आप ऐप स्टोर से भी जो है डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये था आपका दिवाली का महाधमाका। चूकिएगा मत, क्योंकि ये जो है बार बार नहीं आने वाला है। 10 से 15 नवंबर है, इस बात को ध्यान रखिएगा। 10 से 15 नवंबर जो आपकी छुट्टियां हैं वो इसमें यूज हो सकता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। हाँ, एक नया शब्द है हमारे सामने, गणतंत्र। क्या शब्द है? गणतंत्र। आखिर में ग, हमने लोकतंत्र देख लिया, अब बचा गणतंत्र। तो आखिर में गणतंत्र होता क्या है? गणतंत्र होता क्या है? गणतंत्र का मतलब क्या है? तो यहाँ पे तो जो ये शब्द है, अगर मैं आपको समझाना चाहूं तो गण और तंत्र दो शब्द हैं, गण और तंत्र। गण का मतलब होता है लोग, यानी कि कुछ लोग, तंत्र का मतलब होता है शासन, यानी कि कुछ लोगों के द्वारा जो व्यक्ति चुना गया है उसका शासन हो रहा है। तो यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट शब्द है वो क्या शब्द है? चुना जाना। क्या शब्द है? चुना जाना, ठीक है ना। तो आप जब यहाँ पे गणतंत्र को देखेंगे जो लिखा हुआ है सामने, वहाँ आप देखेंगे कि आपके लिए यही शब्द जो चुना जाना शब्द है वो इंपॉर्टेंट है। जैसे गणतंत्र क्या होता है? यह शासन की ऐसी प्रणाली है, ध्यान रखिएगा क्या है, प्रणाली है जिसमें राष्ट्र के मामलों को सार्वजनिक माना जाता है। यह किसी शासक की निजी संपत्ति नहीं होती है। जब आप राजतंत्र पढ़ते हो तो वहाँ पर जो राज्य में सब कुछ होता है वह राजा का सब कुछ होता है। राष्ट्र का मुखिया, इंपॉर्टेंस देखिए इसका, राज्य का मुखिया वंशानुगत नहीं, राष्ट्र का मुखिया वंशानुगत नहीं होता, उसको प्रत्यक्ष या परोक्ष, परोक्ष का मतलब अप्रत्यक्ष रूप द्वारा जनता द्वारा क्या होता है, निर्वाचित। ये ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है, निर्वाचित या नियुक्त किया जाता है। कहने का मतलब है कि जो गणतंत्र होता है वहां पर राजा नहीं होता, वहां पर जो देश का मुखिया होता है वह कहीं ना कहीं जनता के द्वारा डायरेक्ट या इनडायरेक्ट चुना जाता है। साथ साथ गणतंत्र में जो राज्य के अंतर्गत संपत्ति होती है वह किसी सरकार की नहीं होती, वह किसी पर्टिकुलर व्यक्ति की नहीं होती है, वो किसकी होती है? सार्वजनिक होती है। आप देखिए लिखा होता है ना कि रेलवे आपकी संपत्ति है, कृपया इसको जो है नुकसान ना पहुंचाएं। आप अपनी संपत्ति को नुकसान कैसे पहुंचा सकते हैं दोस्त? अगर आप अपनी संपत्ति को नुकसान पहुंचाएंगे तो फिर उसको सही करने के लिए आपको ही पैसा लगाना पड़ेगा। हाँ, तो अगर रेलवे को हम नुकसान पहुंचाएं, सड़क पे जो है हम जो है नुकसान पहुंचाएं, जो लाइटें लगी रहती हैं उसे हम तोड़ दें, जो है ट्रेन पे जो है हम पत्थर मार के चला दें, टूट जाए जो है, तो इससे क्या होगा? ध्यान रखिएगा कि सरकार कुछ नहीं करेगी, सरकार सिर्फ और सिर्फ इतना करेगी कि किसी तरीके से टैक्स को बढ़ा देगी, या फिर जिन्होंने ऐसा काम किया है उन पर जुर्माना लगा देगी, और फिर उन्हीं से पैसा वसूल कर, यानी कि हम ही लोगों से पैसा वसूल कर फिर से फिर से उसका निर्माण कर देगी। तो इसलिए जो है, जो गणतंत्र है वहाँ पर जो संसाधन है, जो आपको जितनी भी चीज़ें हैं वह क्या, जो संपत्ति है वह सार्वजनिक माना जाता है। क्या माना जाता है? सार्वजनिक माना जाता है। वह किसी राज्य की सरकार की या फिर पर्टिकुलर व्यक्ति की नहीं होती हैं। तो इसीलिए दोस्तों जब आप कहीं जाइए और आ, कोई सार्वजनिक संपत्ति है तो उसको नुकसान मत पहुंचाइए, क्योंकि सार्वजनिक संपत्ति मतलब आपकी संपत्ति, हमारी संपत्ति, देश के सभी लोगों की संपत्ति है, उसमें सभी का टैक्स लगा हुआ है। तो गणतंत्र का मतलब अगर हम एक लाइन में समझें तो राष्ट्र का जो मुखिया होता है वह वंशानुगत नहीं होता है, उसको प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप से चुना जाता है। <clears throat> आधुनिक अर्थों में गणतंत्र से आशय सरकार के उस रूप से है जहां राष्ट्र का मुखिया राजा नहीं होता, राजा नहीं होता। साफ साफ है कि अगर हम बात करें ब्रिटेन, ठीक है ना, एग्जाम्पल के रूप में यदि हम ब्रिटेन को लेना चाहें तो देखिए ब्रिटेन जो है क्या गणतंत्र है? आप कहेंगे, अगर आपके मन में थोड़ा सा भी होगा कि हाँ, तो ये गलत है, क्योंकि ब्रिटेन गणतंत्र कैसे हो सकता है? ये देखिए ना, यहाँ लिखा हुआ है कि राष्ट्र का मुखिया वंशानुगत नहीं होता, और जो ब्रिटेन का मुखिया है वह क्या है? राजा है। ब्रिटेन का जो मुखिया है वो कौन है? राजा है। और राजा क्या होता है वहां पर? वंशानुगत होता है। लेकिन गणतंत्र की परिभाषा में तो दिया है कि वंशानुगत नहीं होना चाहिए। तो ब्रिटेन जो है गणतंत्र नहीं है, ध्यान में रखिएगा, ब्रिटेन जो है गणतंत्र नहीं है, ब्रिटेन लोकतंत्र है, लेकिन आ, ब्रिटेन मोनार्की डेमोक्रेसी है। ब्रिटेन क्या है? मोनार्की डेमोक्रेसी है, यानी कि राजतंत्रात्मक लोकतंत्र है। वहां पर जो है राजा देश का मुखिया है। हमारे यहाँ देखिए, हमारे यहाँ राष्ट्रपति चुना जाता है। हमारे यहाँ राष्ट्रपति जो है, भारत के लिए अगर हम बात करें, भारत के लिए तो भारत में क्या होता है, राष्ट्रपति जो है चुना जाता है। कैसे चुना जाता है तो आगे बताऊंगा, बस यहाँ थोड़ा सा बता दे रहा हूँ कि जो एमपी और एमएलए होते हैं, जो लोकसभा और राज्यसभा के निर्वाचित सदस्य और राज्य विधानसभाओं तथा जो केंद्र शासित प्रदेश की विधानसभाएं हैं उसके निर्वाचित सदस्य जो है वह हमारे यहाँ के राष्ट्रपति के चुनाव में भाग लेते हैं, वोट करते हैं और उन्हीं के द्वारा राष्ट्रपति चुना जाता है। यानी हमारे यहाँ राष्ट्रपति जो है प्रत्यक्ष नहीं, परोक्ष रूप से यानी अप्रत्यक्ष रूप से चुना जाता है। ठीक है, तो आधुनिक अर्थों में गणतंत्र सियासत सरकार के उस रूप से है जहां राष्ट्र का मुखिया राजा नहीं होता है। वर्तमान में दुनिया के 206 संप्रभु राष्ट्रों में से कितना 135 देश आधिकारिक रूप से अपने नाम के साथ रिपब्लिक शब्द का इस्तेमाल करते हैं। किसका? रिपब्लिक शब्द का इस्तेमाल करते रहे हैं। जैसे भारत हो गया, अमेरिका हो गया, फ्रांस हो गया और रूस जैसे आधुनिक गणतंत्रों में कार्यपालिका को संविधान और जनता के निर्वाचन अधिकार द्वारा वैधता प्रदान की गई है। यानी कि यहाँ जो कार्यपालिका है वो जनता के द्वारा चुनी जा रही है, यानी जनता जो है उसे वैलिडिटी देती है कि ठीक है, हम आपको चुन रहे हैं, आप हमारे लिए जो है काम करते रहिए। जब तक हम आपको काम करने का अधिकार दे रहे हैं तब तक आप काम करते रहिए। राजतंत्र में तो ऐसा नहीं होता। राजतंत्र में न जनता चुनती है और न ही राजा जो है जनता से सलाह मांगता है। ठीक है, तो साफ-साफ है, जब भी आपसे गणतंत्र के बारे में पूछा जाए तो आप क्या कहेंगे? गणतंत्र का मतलब है कि जो राष्ट्र का अध्यक्ष हो वह वंशानुगत न होकर परोक्ष या सामने प्रत्यक्ष रूप से चुना गया हो। ठीक है ना, ये बात ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं तो आगे जो है लोकतंत्र व गणतंत्र में क्या अंतर है इसकी बात कही जा रही है। देखिए जो अंतर है, अंतर का मतलब यहाँ क्या बताया जा रहा है इसको भी समझ जाइए। अंतर का मतलब यह है कि जो दोनों की परिभाषा है उसको सामने लिख दिया गया है कि आपको जो है क्लियर रहे कि आखिर में दोनों में क्या-क्या बातें होती हैं, लोकतंत्र में कौन सी बातें होती हैं और गणतंत्र में कौन सी बातें होती हैं। तो इसको देखना है, थोड़ा सा जो है आ, सामने मैं ला रहा हूँ। ठीक, देखिए लोकतंत्र क्या कह रहा है? लोकतंत्र एक व्यवस्था का नाम है, यानी आप कहते हैं ना कि भारत में लोकतांत्रिक व्यवस्था है, सिस्टम है, जिसकी एक संवैधानिक व्यवस्था भी हो, यानी कि संविधान के द्वारा जो है उसमें लिखा हो कि कैसे जो है इस शासन व्यवस्था को चलाया जाएगा। साथ साथ जब शासन पद्धति पर यह लागू हो तो शासन व्यवस्था लोकतांत्रिक होती है, जो बातें मैंने अभी आपको बताया। इसमें हिस्सा लेने वाले या तो आम राय से फैसला करते हैं और यदि ऐसा ना हो तो मत विभाजन से करते हैं। मत विभाजन का मतलब क्या है? मत विभाजन का मतलब है कि सामान्य बहुमत, विशेष बहुमत के द्वारा जो है निर्णय लेना। तो देखिए यहाँ लिखा हुआ है, ये निर्णय सामान्य बहुमत से और कई बार जरूरी होने पर विशेष बहुमत से भी होता है। सामान्य बहुमत क्या होता है आपको पता होना चाहिए कि जो सामान्य बहुमत कहलाता है वो है 50% प्लस वन।
सामान्य बहुमत क्या है? 50 परसेंट प्लस वन। और जब हम विशेष बहुमत की बात करते हैं तो विशेष बहुमत का मतलब होता है दो तिहाई बहुमत, दो तिहाई बहुमत। अभी जब हम आगे बढ़ेंगे तो हम देखेंगे कि आखिर में सामान्य बहुमत, विशेष बहुमत के प्रकार क्या होते हैं। ये सब हम लोग क्लासेस में लगातार पढ़ाते रहते हैं। और आप कभी जब आपका मन करे तो आप जो है जब ऑफलाइन ज्वाइन करेंगे उत्कर्ष पर, तो वहाँ आप देखेंगे कि लगातार बच्चों को जो है जो नोट्स बनवाई जाती है वो प्रॉपर नोट्स बनवाई जाती है और lecture notes, lecture notes, lecture पहले दिया जाता है, पहले उन्हें पूरी तरीके से समझाया जाता है, देन उसके बाद उनको नोट्स लिखवाई जाती है। तो कोशिश ये रहती है कि पहले बच्चे को हर एक तरह के, हर एक तरीके से समझा दिया जाए, देन फिर उसके बाद जो है लिखवाया जाए। क्योंकि यदि एक बार समझ में आ गया तो बच्चा जो है अपने मन से भी लिख सकता है, गलती नहीं करेगा। तो यहाँ सिर्फ लिखवाने वाला काम नहीं होता, यहाँ जो है समझाने के साथ साथ नोट्स बनवाने का काम होता है। तो ये निर्णय जो है सामान्य बहुमत, सामान्य बहुमत का मतलब 50 परसेंट प्लस वन, और कई बार जरूरी होने पर विशेष बहुमत दो तिहाई बहुमत से। मसलन कुछ परिस्थितियों में तो दो तिहाई मत से भी निर्णय किए जाते हैं। दो तिहाई का मत क्या है? विशेष बहुमत। गणतंत्र में आ जाइए। गणतंत्र का अर्थ वह शासन पद्धति जहां पर राज्य प्रमुख का निर्वाचन सीधे जनता करे या जनता के प्रतिनिधि करें। कहने का मतलब है कि <clears throat> या तो सीधे जनता चुन रही हो या फिर जो जनता के प्रतिनिधि हैं। अभी मैंने बताया था ना कि गणतंत्र में जो है हमारे यहाँ हम रिपब्लिक हैं, गणतांत्रिक देश हैं हम, तो हमारे यहाँ जो राष्ट्रपति का चुनाव होता है, देश के मुखिया का चुनाव होता है, उसमें जनता सीधे भाग नहीं लेती है, जनता के प्रतिनिधि भाग लेते हैं। और मैंने शब्दों को ध्यान से सुनिएगा, शब्दों को बताया था, लोकसभा राज्यसभा के निर्वाचित सदस्य, यह निर्वाचित बड़ा इंपॉर्टेंट है, और राज्य विधानसभाओं तथा केंद्र शासित प्रदेशों की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य, ठीक है। यानी राष्ट्र प्रमुख वंशानुगत या तानाशाही तरीके से सत्ता पर कब्जा करके न आया हो। तानाशाही तरीका, ये भी देखिए, तानाशाही ना हो। जैसे आप जब तानाशाही की बात करते हैं तो हिटलर की बात करते हैं, मुसोलिनी की बात करते हैं, ये तानाशाही रवैये से जो है अपने देश के राष्ट्र प्रमुख बने थे। कुछ ऐसे देश भी हैं जहां शासन पद्धति लोकतांत्रिक होती है पर राष्ट्राध्यक्ष लोकतांत्रिक तरीके से नहीं चुना जाता है। यानी अगर लोकतांत्रिक तरीके से नहीं चुना जा रहा है तो या तो वो राष्ट्र राजतंत्र के रूप में होगा या फिर तानाशाही के रूप में होगा, ठीक है ना। जैसे हाँ बिल्कुल, हाँ ब्रिटेन जो होगा, अभी देखिए आगे आ रहा ना, जैसे यूनाइटेड किंगडम जहाँ राष्ट्राध्यक्ष सम्राट होता है, जिसके परिवार के सदस्य ही राष्ट्राध्यक्ष बनते हैं। ब्रिटेन में आज से नहीं, शुरू से ही चला आ रहा है कि जो वहाँ का आ, <clears throat> राजा का परिवार है उन्हीं में से जो है उन्हीं में से जो है राजा बनेगा या फिर रानी बनेगी जो है। यानी कि राजा और रानी का वहाँ पे उस शासन व्यवस्था में एक आप कह सकते हो कि गहरा प्रभाव है, गहरा प्रभाव है। और पूरे विश्व में राजा और रानी का अस्तित्व तो अब धीरे धीरे समाप्त हो चुका है, लेकिन ब्रिटेन एक ऐसा देश है जहाँ पर राजा रानी का अस्तित्व आज भी जो है अच्छे से दिखता है, अच्छे से बनता है। आखिर में इसका रीज़न क्या है? तो जब फंडामेंटल राइट्स आएगा तो आप देखोगे मैं फंडामेंटल राइट्स में एक शब्द लूँगा, मैग्ना कार्टा। तो आज भी राजा रानी का जो अस्तित्व बना हुआ है उसमें मैग्ना कार्टा का बहुत बड़ा रोल है। आगे जब देखेंगे तो बात करेंगे उसमें। भारत में लोकतांत्रिक सरकार है और राष्ट्रपति का चुनाव होता है, इसलिए यह गणतंत्रात्मक व्यवस्था है। जब आप भारत की प्रस्तावना पढ़ते हो तो भारत की प्रस्तावना में क्या लिखा हुआ है? हम भारत के लोग भारत को एक संप्रभु संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य बनाने के लिए। तो देखिए लोकतंत्र भी बन रहा है और भारत जो है गणतंत्र भी बन रहा है, ठीक है ना। तो गणतंत्र का परिचायक कौन है हमारे यहाँ? गणतंत्र का परिचायक हमारे यहाँ कौन है? वह है राष्ट्रपति है। कौन है? राष्ट्रपति है, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। तो <clears throat> हाँ, ऐसे देश जो प्रजातंत्र, प्रजातंत्र का मतलब लोकतंत्र, प्रजातंत्र का मतलब लोकतंत्र। हालांकि जब हम डीप में पढ़ते हैं तो हमें प्रजातंत्र और लोकतंत्र में भी अंतर दिखाई दे देता है, लेकिन वो पॉलिटिकल साइंस के छात्रों के लिए है और उतना भी आ, बहुत बड़ा अंतर नहीं है, लेकिन भावनाओं पे जब जाते हैं तो लोकतंत्र और प्रजातंत्र में अंतर दिखना शुरू हो जाता है। ऐसे देश जो प्रजातंत्र यानी लोकतंत्र हैं लेकिन गणतंत्र नहीं है, जैसे इंग्लैंड हो गया, स्पेन हो गया, स्वीडन हो गया, नॉर्वे हो गया, डेनमार्क हो गया, Netherland, Malaysia, Australia, New Zealand, Japan इत्यादि। ऐसे देशों में लोकतंत्र तो है, यानी लोकतांत्रिक तरीके से सरकार चुनी तो जाती है, लेकिन जो राष्ट्र का अध्यक्ष होता है, जो राष्ट्र का अध्यक्ष होता है वह जो है आ, आपका चुना नहीं जाता। जो देश का मुखिया है वो वंशानुगत चला आ रहा है, चुना नहीं जाता है। और साथ साथ ऐसे देश, ऐसे देश जो गणतंत्र तो है, ध्यान में रखिएगा, ऐसे देश जो गणतंत्र तो हैं लेकिन प्रजातंत्र नहीं है, जैसे रशिया गणतंत्र है, यहाँ पे जो राष्ट्राध्यक्ष है वो चुना तो जाता है लेकिन प्रजातंत्र नहीं है, क्योंकि यहाँ पर पार्टी सिस्टम जो है ना, एक पार्टी, किसको वोट करोगे? उसी को करोगे। तो लोकतंत्र में विकल्प यदि नहीं मिला तो उसे हम लोकतंत्र कहेंगे ही नहीं, ठीक है। साथ साथ चीन, साथ साथ चीन, आप चीन में भी जानते हो कि एक पार्टी सिस्टम है, कम्युनिस्ट पार्टी है और वही चुनाव में खड़ी होती है और आ, उन्हीं को वोट किया जाता है। आपके क्वेश्चंस होंगे कि सर तो वहाँ पे चुनाव ही क्यों होता है? ध्यान में रखिएगा, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अपने आप को दिखाने के लिए कि हमारे यहाँ भी लोकतांत्रिक व्यवस्था है, इसलिए जो है वहाँ पर चुनाव कराए जाते हैं, ठीक है ना। साथ साथ क्यूबा, उत्तरी कोरिया, उत्तरी कोरिया का तो आप अच्छी तरीके से जान रहे होंगे। तो यहाँ पे वही, हाँ, छोटा सा जो है, हाँ, किम जोंग, नाम भी उसका जो है ऐसा ही है, किम जोंग है। और वह जो है सिंपल सी बात है कि वहाँ भी चुनाव होता है। और आपको मैं उत्तर कोरिया के बारे में बताऊं, उत्तर कोरिया में जो है जब वोटिंग होती है तो आप सुनकर हैरान रह जाएंगे कि लगभग लगभग उत्तर कोरिया में निन्यानवे परसेंट से ज़्यादा वोटिंग होती है। हाँ, निन्यानवे परसेंट से ज़्यादा वोटिंग होती है। और फिर आप कहेंगे सर जब निन्यानवे परसेंट से ज़्यादा वोटिंग हो रही है तब जो है काहे का लोकतंत्र नहीं है? अरे भैया, काहे का लोकतंत्र है? लोकतंत्र में क्या विकल्प मिल रहा है? नहीं मिल रहा है, एक ही है, एक ही को चुनना है, तो फिर वो लोकतंत्र कैसे हो जाएगा? हाँ, लेकिन चुना जा रहा है तो उसे क्या कहेंगे हम? गणतंत्र कहेंगे, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो आगे जब हम बढ़ेंगे तो आपको एक सिस्टम के बारे में बात करेंगे, एक सिस्टम के बारे में। चलिए, हाँ ठीक, अगर आपको कुछ कमेंट में पूछना है तो आप पूछ सकते हो। हो सकता है कि आपके आंसर का जवाब अभी ना दिया जाए, लेकिन मैं जो हूँ कमेंट को देखता हूँ बाद में जाकर। तो आपके अगर कुछ क्वेश्चंस होंगे तो मैं अगली क्लास में जो है उन क्वेश्चंस को जो है ले लिया करूँगा, आप निश्चिंत रहिए। हाँ, एकात्मक व्यवस्था और संघात्मक व्यवस्था, ठीक है ना। आप स्लाइड में देख रहे होंगे एकात्मक व्यवस्था और संघात्मक व्यवस्था, ये दो शब्द जो है दिए हैं, एकात्मक व्यवस्था एवं संघात्मक। इसको कहते हैं यूनिटरी सिस्टम और इसे कहते हैं फेडरल सिस्टम। ये आखिर में है क्या? आजकल वर्तमान समय में विश्व में आपको ये दोनों व्यवस्थाएं देखने को मिल जाएंगी। वर्तमान में आपको ये दोनों व्यवस्थाएं देखने को मिल जाएंगी कि आखिर में एकात्मक व्यवस्था क्या है और संघात्मक व्यवस्था क्या है, ठीक है ना। चलिए, तो देखो, ये तो आप पढ़ लोगे, मैं आपको क्लियर सा बात बता दे रहा हूँ। जब हम एकात्मक व्यवस्था की बात करते हैं तो इस शब्द में ही आ रहा है क्या? एक। क्या शब्द आ रहा है? एक। तो यानी कि यहाँ पे जो भी बात होगी, चाहे वो शक्ति की बात हो, चाहे वो शासन की बात हो, चाहे कार्यपालिका की बात हो और चाहे न्यायपालिका की बात हो, यहाँ आप देखोगे कि यहाँ पर एक चीज़ मेन दिखाई देगा, ठीक है। तो एकात्मक शासन व्यवस्था में जो केंद्र सरकार होती है, जो केंद्र सरकार होती है वो बड़ी पावरफुल होती है। केंद्र सरकार के द्वारा ही सारे निर्णय लिए जाते हैं। आप देखो, पहले इसको पढ़ लो, देन फिर मैं आगे आपको एक एक करके समझाता हूं। एकात्मक व्यवस्था ऐसे व्यवस्था को कहते हैं जो एकमेव शक्ति के रूप में शासित हो, जिसमें केंद्रीय सरकार, देखिए ये शब्द आ गया ना, जिसमें केंद्रीय सरकार अंततः सर्वोच्च मानी जाती है, यानी यही सर्वे सर्वा रहेगी, तथा उस राज्य के प्रशासनिक विभागों को प्राप्त होने वाले अधिकार केंद्रीय सरकार पर निर्भर हैं। मतलब आप इसको एक डायग्राम से समझ सकते हैं। डायग्राम क्या है कि <clears throat> जो एकात्मक व्यवस्था है, जो एकात्मक व्यवस्था है उसमें ये हो गया मान लीजिए केंद्र, ये हो गया केंद्र, और केंद्र से जो ये राज्य हैं, ये राज्य हैं, राज्य राज्य राज्य, तो ये जितने भी राज्य हैं, तो राज्यों को शक्ति कौन देगा? संविधान नहीं देगा, ध्यान रखिएगा। केंद्र के पास सारी शक्तियां होंगी और केंद्र से राज्यों को शक्तियां प्रदान की जाएंगी, ठीक है ना। केंद्र से, केंद्र से शक्तियां किसको मिल रही हैं? राज्यों को, राज्यों को मिल रही हैं। केंद्र से शक्तियां राज्यों को दी जाएंगी। मतलब <clears throat> जरूरत पड़ने पर राज्यों को शक्तियां दी जाती हैं और जब आ, काम हो जाता है, जब योजनाएं पूरी हो जाती हैं तो शक्तियां क्या ले ली जाती हैं? वापस भी ले ली जाती हैं। तो यानी यहाँ पर केंद्र आपको सर्वे सर्वा दिख रहा है, केंद्र बहुत शक्तिशाली दिख रहा है, ठीक है ना। तो ऐसे जगह पर संविधान का होना, संविधान जो है लिखित हो या अलिखित हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि सारा पावर क्या है, केंद्र के पास है, यानी पावर का डिस्ट्रीब्यूशन, बंटवारा यहाँ पर नहीं दिखता। आप कह सकते हो कि एकात्मक शासन व्यवस्था में आ, <clears throat> शक्ति का बंटवारा नहीं होता, शक्ति का बंटवारा नहीं होता है। बात क्लियर है, शक्ति का बंटवारा नहीं होता है। और साथ साथ जो है केंद्र सरकार में आप आगे बढ़ोगे तो आप देखोगे कि यहाँ पे जो न्यायपालिका है ना, न्यायपालिका, तो न्यायपालिका की जो स्थिति होती है, न्यायपालिका की जो स्थिति होती है वह उतनी बढ़िया नहीं होती जितनी संघात्मक व्यवस्था में होती है। यह उतनी बढ़िया नहीं होती जितनी संघात्मक व्यवस्था में होती है। अभी आगे आएगा, अभी जब संघात्मक व्यवस्था और एकात्मक व्यवस्था में अंतर आएगा तो वहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। चलिए, तो एकात्मक व्यवस्था को आप अच्छे तरीके से जान रहे हो, समझ रहे हो। संघात्मक पर अच्छा, अगर आपको कहा जाए कि एकात्मक व्यवस्था के एग्जाम्पल लेने के लिए, तो जितने भी आप ये नीले पॉइंट में देख रहे हो, ये सभी जो है एकात्मक व्यवस्था के रूप में आपको दिखाई देंगे। जैसे अगर हम एकात्मक व्यवस्था के देशों का नाम जानना चाहें तो देखिए मैं यहाँ से जो है थोड़ा सा साइड हो रहा हूँ, आप जो है पूरी तरीके से इसको देखिए, और मैं नाम ले रहा हूँ, आप देखिएगा उस सिस्टम में आपको जो नीले रंग में दिख रहा है, जैसे बांग्लादेश हो गया, ये देखिए बांग्लादेश यहाँ पे नीले रंग में है और ये जो है यहाँ पर एकात्मक व्यवस्था है। साथ साथ आप बेलारूस को देखिए, आप चिली को देखिए, ये देखिए ये आपका चिली है, मैं पेन नहीं लगाऊंगा, ये आपका चिली है। देखिए ये जो नीले रंग में यहाँ पे दिख रहा है ना सांप के पूंछ की तरह, ये जो है आपका, ये जो है आपका चिली है। साथ साथ जो है जब आप देखेंगे तो यहाँ पे जो ब्रिटेन है, ये जो ब्रिटेन है, ब्रिटेन में भी एकात्मक व्यवस्था आपको देखने को मिल रही है। साथ साथ ये देखिए ये जो डेनमार्क वाला चित्र दिख रहा है, यहाँ भी आपको एकात्मक व्यवस्था देखने को मिल रही है। साथ साथ ये देखिए अफ्रीका के मैक्सिमम जो राज्य हैं, अफ्रीका के जो मैक्सिमम राज्य हैं, वहाँ भी आपको एकात्मक व्यवस्था देखने को मिल रही है। अगर नाम लेना चाहूँ तो आप कह सकते हैं कि सर क्यूबा है, साइप्रस है, जिबूती है, मिस्र है, फिजी है, घाना है, हंगरी है, ये सब आपको जो है एकात्मक व्यवस्था के रूप में दिख रहे हैं। यहाँ देखिए न्यूजीलैंड भी आपको जो है एकात्मक व्यवस्था के रूप में देखने को मिलेगा। तो यानी कि मैक्सिमम आपको एकात्मक व्यवस्था में जो नीला नीला दिख रहा है आपको सभी एकात्मक व्यवस्था में देखने को मिल रहे हैं, ठीक है ना। और आगे भी जो है जैसे अभी आपका यूक्रेन से रशिया की लड़ाई चल रही है ना, तो ये देखिए यूक्रेन से रशिया की लड़ाई चल रही है, यूक्रेन भी जो है नीले कलर में है। तो यानी कि जो नीला कलर आपको दिख रहा है ये सभी जो है एकात्मक व्यवस्था के उदाहरण हैं, ठीक है। आगे देखिए संघात्मक, संघात्मक की बात करें तो संघात्मक सरकार में शक्तियों का बंटवारा केंद्रीय व प्रांतीय सरकारों के बीच में होता है। आइए जहां पे हम लोग देखे थे, यहाँ पर ये एकात्मक व्यवस्था है, ठीक है ना, और यहीं पर हम संघात्मक व्यवस्था को भी देख लें। संघात्मक व्यवस्था में क्या है कि ये केंद्र है और ये राज्य है, ठीक है ना। एक हो गया केंद्र और ये हो गया राज्य। तो केंद्र और राज्य को जो शक्ति होती है, जो पावर है, जो शक्ति है, वो इन दोनों में बटी होती है। लेकिन ये शक्ति आखिर में मिलती किससे है? तो ये शक्ति मिलती है संविधान द्वारा। किसके द्वारा? संविधान द्वारा। यानी कि लिखित रूप में जो है संविधान रहता है और संविधान में ये क्लियर होता है कि राज्य और केंद्र जो है कौन-कौन से काम करेंगे, कौन-कौन से काम नहीं करेंगे, ठीक है। तो संघात्मक सरकार में शक्तियों का बंटवारा केंद्रीय व प्रांतीय सरकारों के बीच में होता है। संघात्मक सरकार में इकाइयों यानी राज्य के बारे में इकाइयों को संघ से पृथक होने की स्वतंत्रता नहीं होती है। ऐसा नहीं है कि राज्य जब चाहें जो है तो जो है अलग हो जाए, ऐसा नहीं होता है। जब हम संविधान का, जब हम संविधान पढ़ेंगे तो संविधान का पार्ट वन जब पढ़ेंगे तो वहाँ पे इन बातों की जिक्र, इन बातों का जिक्र होगा, तो वहाँ पे हम बात करेंगे। क्यों? क्योंकि भारत को कहा गया है कि भारत अर्थात इंडिया राज्यों का संघ होगा। India shall be Bharat union of states. तो वहाँ पर ऐसा लगता है कि राज्यों से मिलकर भारत बन रहा है, लेकिन डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने क्या-क्या कहा था हम इसको जो है देखेंगे, हम इसको देखेंगे। संघात्मक सरकार द्विसदनी, संघात्मक सरकार द्विसदनी विधानमंडल की व्यवस्था करती है। द्विसदनी का मतलब जैसे जो विधायिका है, द्विसदनी का मतलब क्या हो गया, विधायिका है, ठीक है ना, इसमें दो हाउस होंगे, एक होगा उच्च सदन एक होगा उच्च सदन और एक होगा निम्न सदन, निम्न सदन, ठीक है ना। ये आप कहीं भी चले जाएंगे तो ऐसा आपको देखने को मिलेगा। क्यों? क्योंकि जो निम्न सदन होगा, जो निम्न सदन होगा वहाँ पे जनता के द्वारा लोग चुनकर जाएंगे, और जो उच्च सदन होगा वहाँ पर राज्यों के प्रतिनिधियों के द्वारा लोग चुने जाएंगे, जो राज्य के सरकारें हैं उनके द्वारा चुनकर जाएंगे। यानी उच्च सदन जो है राज्यों को रिप्रेजेंट करेगी और निम्न सदन जो है वो जनता को रिप्रेजेंट करेगी। संघात्मक शासन व्यवस्था में न्यायपालिका स्वतंत्र व सर्वोच्च होती है। देखिए यहाँ पे न्यायपालिका की स्थिति जो है बहुत अच्छी है, यहाँ पे न्यायपालिका की स्थिति बहुत अच्छी है। तो जितने भी आपको हरे रंग में दिख रहे हैं, चाहे ये रशिया हो गया, चाहे आपका, ये आपका यूएसए हो गया, ये आपका अर्जेंटीना दिख रहा है, ये भारत हो गया, इधर पाकिस्तान हो गया, इधर ऑस्ट्रेलिया हो गया, जितना भी आपको देखने को मिलेगा हरे रंग में, वहाँ पर आप कह सकते हो कि एक संघात्मक व्यवस्था हमें देखने को मिल रही है। आप जो है संघात्मक व्यवस्था में आ, ईरान, इराक को ले सकते हो, मलेशिया को ले सकते हो, और वेनेजुएला को ले सकते हो। ये सब चीज़ें जो है आपका संघात्मक व्यवस्था के अंतर्गत आएगा। तो आप देख रहे होगे कि मैक्सिमम जो देश हैं वह किसमें दिख रहे हैं, एकात्मक व्यवस्था में। नीला रंग आपको ज़्यादा दिख रहा होगा, हरा रंग जो है वो बड़े-बड़े देशों में आपको दिख रहा होगा। देखिए बड़े-बड़े जो कि क्षेत्र में भी बड़े हैं और ठीक-ठाक उनकी जनसंख्या भी है, तो आपको हरा रंग वहाँ पे दिख रहा होगा। और जो नीला दिख रहा होगा उसमें कई छोटे-छोटे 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 राज्य हैं, छोटे-छोटे देश हैं। तो एकात्मक व्यवस्था जो है छोटे देशों के लिए फ़ायदेमंद होती है, लेकिन बड़े देशों के लिए एकात्मक व्यवस्था सही नहीं होती है, क्योंकि जो शासन है, जो प्रशासन है, जो जिम्मेदारी है, जो संसाधन का डिस्ट्रीब्यूशन है, उसको भी सही रूप में बांटना होता है। तो इसके लिए जो है एक अच्छा प्रशासन चाहिए, और सिर्फ केंद्र में रहकर सिर्फ ऊपर से जो है प्रशासन अगर किया जाएगा बड़े देशों में, तो वह व्यवस्था सुचारू रूप से लागू नहीं हो पाएगी। साथ साथ अगर हम आगे बात करें तो यहाँ पर आपको फेडरल गवर्नमेंट और यूनिटरी गवर्नमेंट में अंतर देखने को मिल रहेगा। मैंने दो चार पॉइंट लिख दिया है कि आपको आपके माइंड में ये सेट हो जाए कि आखिर में अंतर क्या है दोनों में। तो देखिए जो फेडरल गवर्नमेंट है, पहले इसको समझ जाइए, मैंने दोनों आपको समझा ही दिया है, बस यहाँ पे लिखा हुआ है। फेडरल गवर्नमेंट में जो है आप देखेंगे तो टू लेवल गवर्नमेंट होती है। कितना level government? Two level government, जो मैंने आपको वहां बताया, एक सेंट्रल गवर्नमेंट होती है, एक स्टेट गवर्नमेंट होती है।
यूनिटी गवर्नमेंट में देखिए यहाँ पे दे रहा है ओनली वन लेवल गवर्नमेंट, जो कि सर्वे सर्वा होती है, या तो उसे सेंट्रल गवर्नमेंट कहते हैं या तो उसे नेशनल गवर्नमेंट कहते हैं। साथ साथ फेडरल गवर्नमेंट में जो पॉलिटिकल पावर्स होता है वो दो लेवल पे होता है। कौन कौन से लेवल पर होता है? एक होता है सेंट्रल लेवल पर, एक होता है आपका सेंट्रल लेवल पर और एक होता है आपका स्टेट्स लेवल पर। यानी कि केंद्र के पास भी पावर होते हैं और राज्य के पास भी पावर होते हैं। जब आप भारतीय संविधान पढ़ेंगे तो हम आगे बढ़ेंगे और उसमें बताऊंगा कि जो सातवीं अनुसूची है उसमें कैसे शक्तियों का बंटवारा किया गया है। आ, <clears throat> यहाँ देखिए, यहाँ जो पॉलिटिकल पावर है, political power held by central government only, यानी कि जो पॉलिटिकल पावर यूज किया जाता है किसके द्वारा किया जाता है? सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा यूज किया जाता है। यहाँ दिया जाए the constitutional is rigid and codified. Codified का मतलब होता है रिटर्न रूप में। कोडिफाइड का मतलब क्या होता है? रिटर्न रूप में। यानी जो संघात्मक व्यवस्था होता है उसमें दो चीज़ें आपको ज़्यादातर देखने को मिलेंगी। एक तो जो संविधान है, जो संविधान है वो लिखित रूप में निश्चित रूप से होगा, क्योंकि यदि संविधान लिखित रूप में नहीं होगा तो फिर जो शक्तियों का बंटवारा है वो कैसे किया जाएगा, बार बार लड़ाई होगी। इसीलिए रिटर्न रूप में दे दिया जाता है कि आप ये कर सकते हैं, आप ये कर सकते हैं। और साथ साथ यहाँ पे ज़्यादातर हमें कठोर दिखेगा संविधान, मतलब अभी हम नेक्स्ट क्लास में जो है संविधान के बारे में चर्चा करेंगे, आप निश्चिंत रहिए। तो कठोर का मतलब क्या है? कठोर का मतलब है कि संशोधन जो है, संविधान में जो संशोधन है वो सामान्य तरीके से नहीं होगा, सामान्य तरह से नहीं होगा, ठीक है ना। संविधान में संशोधन सामान्य तरह से नहीं होता है। साथ साथ ये देखिए, जो यूनिटरी गवर्नमेंट है उसमें आपको दिख रहा है कि जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो फ्लेक्सिबल है और अनकोडिफाइड है, यानी कि लचीला है। इसमें संशोधन जो है आराम से हो सकता है। अरे सिंपल सी बात है यार, जो चीज़ लिखी नहीं है, जो चीज़ एक जगह पर, एक जगह पर नहीं लिखी गई है, उसमें संशोधन करना तो आसान होगा, ठीक है ना। इसलिए यहाँ पे लिखा हुआ है ये फ्लेक्सिबल होता है और अनकोडिफाइड होता है, ठीक है। जो फेडरल गवर्नमेंट है उसमें two different types of law होते हैं। आप देखोगे चाहे भारत हो चाहे यूएसए हो, उसमें आप देखोगे कि सेंट्रल गवर्नमेंट का एक अपना कानून होता है और स्टेट्स गवर्नमेंट का अपना एक कानून होता है। यानी कि आप कह सकते हो कि सर राज्य में तो, भारत में देखिए राज्य में जो है कुछ और कानून लागू है और जब आप सेंट्रल लेवल पे जाते हो तो वहाँ पे कुछ और कानून लागू होता है, क्योंकि दोनों को पावर मिला हुआ है।
यहाँ क्या है, एकात्मक व्यवस्था में only one set of law uniform for whole country, यानी कि एक कानून जो बनाया जाता है केंद्र सरकार के द्वारा बनाया जाता है और वह सभी जगह समान रूप से लागू हो जाता है। तो मैंने आपको पहले ही बताया कि जो फेडरल गवर्नमेंट होते हैं ये बड़े देशों के लिए उपयुक्त हैं। किन देशों के लिए? बड़े देशों के लिए उपयुक्त हैं। और जो यूनिटरी गवर्नमेंट हैं वो किन के लिए? छोटे देशों के लिए उपयुक्त हैं। किसके लिए उपयुक्त हैं? छोटे देशों के लिए उपयुक्त हैं। तो उम्मीद है कि आपको फेडरल गवर्नमेंट और यूनिटरी गवर्नमेंट अच्छे से समझ में आया होगा। ठीक है, जब हम <clears throat> क्लास को समाप्ति की ओर ले जाते हैं दोस्तों, क्लास को समाप्ति की समाप्ति की ओर ले जाते हैं, तो मैं फिर से आपको याद दिलाना चाहूँगा कि उत्कर्ष के तरफ से, उत्कर्ष फैमिली की तरफ से, निर्मल गहलोत सर के तरफ से जो है आपको दिवालियों की जो है आपकी दिवाली खुशहाल हो, आप जो है आगे बढ़ सकें। तो यह दिवाली खुशियों वाली है क्योंकि तैयारी क्या होगी अब सिलेक्शन वाली होगी। और उत्कर्ष के ऐप पर ध्यान में रखिएगा, आप लोगों ने डिमांड किया था, सर को मैसेज कर रहे थे लगातार, सेंटर हेड को मैसेज कर रहे थे, तो उत्कर्ष ऐप पर जो है दिवाली का महाधमाका लाया गया है 10 से 15 नवंबर 2023 के बीच में। ध्यान में रखिएगा, 10 से 15 नवंबर 2023 के बीच में यदि आप आ, कोई भी कोर्स खरीदते हैं तो आप सही रूप में दिवाली का धमाका, महाधमाका, सही रूप में आपकी दिवाली जो है खुशियों वाली। विद्यार्थी के लिए और क्या चाहिए? विद्यार्थी के लिए चाहिए कि जो एजुकेशन हो वो कम से कम में मिल जाए। तो आपके लिए यहाँ पे सारे टीचर इतना मेहनत करते हैं और आपको नॉर्मल तरीके से एक वो पेमेंट जिसमें यहाँ का खर्चा चल जाए, उस पेमेंट पे जो है आपको सब कुछ मिल जा रहा है। तो 90% ऑफ रहेगा। साथ साथ इसके साथ साथ फ्री टेस्ट सीरीज भी उसमें मिलेगी आपको। टेस्ट सीरीज का आपको अलग से पैसा देने की कोई ज़रूरत नहीं है और छः माह का एक्स्ट्रा वैलिडिटी मिलेगा। कहने का मतलब है कि जितना पहले आपको वैलिडिटी मिलता था उसमें छः माह और आप जोड़ लीजिए। तो आप जो है आज ही उत्कर्ष ऐप डाउनलोड कर लीजिए। गूगल प्ले से भी डाउनलोड कर सकते हैं और ऐप स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो उम्मीद है कि आप जो है हंसते होंगे, मुस्कुराते होंगे और इस दिवाली में ज़बरदस्त तरीके से जो है उत्साह और उमंग से पढ़ेंगे, अपनी आ, सफलता को एक नई ऊंचाई देंगे और आप सफल होएं, आप अपने कर्तव्य पथ पर आगे बढ़ते चले जाएं। क्योंकि दोस्त ध्यान में रखिएगा कि विद्यार्थी के लिए जो है दिवाली तभी होती है जब उसका सिलेक्शन होता है। तो इसलिए जो है मैं आपसे विदा लेता हूं आज के लिए। नेक्स्ट क्लास में मिलूंगा, तब तक के लिए आप स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और पढ़ते रहिए। जय हिंद, जय भारत।